हेलो बच्चों, this is O.P. Gupta, your math mentor on this beautiful channel of yours, Mathematica by O.P. Gupta. तो आज के क्लास 10th के मैथमेटिक्स लेक्चर में we are going to discuss practice question paper for half yearly examination. तो चलिए जरा मैं आपको बता देता हूं कि आज के टेस्ट के टॉपिक्स कौन से होने वाले हैं। तो जैसा कि आप देख पा रहे होंगे, this test is going to be based on chapter 1 to chapter number 9। Chapter 1 से लेकर चैप्टर 9 तक के सभी टॉपिक्स यहां पर आपको मिल जाएंगे इस प्रैक्टिस क्वेश्चन पेपर में। ठीक है बच्चों, अगर आप लोग अपनी प्रिपरेशन को स्ट्रॉन्ग बनाना चाहते हैं तो हमारी mathmission सीरीज की बुक्स को परचेज कर सकते हैं। क्लास 10th के लिए mathmission सीरीज की बुक्स आती है, apart from that class 11th and class 12th के लिए भी आती है। मतलब आप लोग अपने सीनियर्स को भी रेफर कर सकते हैं। इन बुक्स को परचेज करने के लिए आपको डायरेक्ट लिंक्स वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। अमेजन एंड फ्लिपकार्ट के लिंक्स की बात कर रहा हूं। वैसे आप लोग हमें व्हाट्सएप पर भी डायरेक्टली ऑर्डर प्लेस कर सकते हैं इन बुक्स के लिए। ठीक है बच्चों, now let's move to discuss today's test. But before that एक इंपॉर्टेंट काम जरूर करना है आप लोगों को, मतलब इस चैनल को सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन प्रेस कर लेना और इस वीडियो को लाइक करके अपने सभी क्लासमेट्स को भी शेयर कर देना। ठीक है बच्चों, now let's move to discuss today's practice question paper. ठीक है बेटा, तो ये रहा बच्चों आपका practice question paper for half yearly examinations. जैसा कि आप देख पा रहे हैं बच्चों, this test is going to be of 80 marks, time duration will be 3 hours. आपको इंस्ट्रक्शंस के बारे में तो पता ही होगा, मतलब आपके पास टोटल 38 क्वेश्चंस होने वाले हैं। Section A, section B, section C, section D and section E में ये सभी क्वेश्चंस डिवाइड होंगे। सेक्शन ए में 20 क्वेश्चंस होंगे जो कि एमसीक्यू टाइप के हैं, यानी 1 मार्कर्स होंगे। सेक्शन बी में 2 मार्कर्स हैं, सेक्शन सी में 3 मार्कर्स हैं, सेक्शन डी में 5 मार्कर्स हैं और सेक्शन ई में केस स्टडी टाइप के क्वेश्चंस हैं जो कि 4 मार्कर्स होंगे। टोटल 3 केस स्टडी क्वेश्चंस होते हैं हमारे पेपर में। ठीक है बच्चों, अब चलते हैं जरा क्वेश्चन 1 से अपने टेस्ट के सॉल्यूशन का डिस्कशन स्टार्ट करते हैं। So here we have question number 1। यहां पर क्या बोला हुआ है बच्चों, zeros of a polynomial. Polynomial क्या है? Four x square minus one. इसके आपको जीरोस बताने हैं। तो हम लोग क्या करेंगे, जो भी पॉलिनोमियल दे रखा है ना, इसे आप फैक्टराइज करो। तो यहां पर फैक्टर क्या बनेंगे बेटा, a plus b into a minus b वाला जो फॉर्मूला होता है उसकी हेल्प से यहां पर हम करने वाले हैं। ठीक है, अब यहां पर इन फैक्टर्स को हम जीरो के इक्वल रख देंगे, यानी Two x minus one into two x plus one, इसे जीरो के इक्वल रखेंगे तो या तो पहले वाला फैक्टर जीरो होगा या फिर दूसरे वाला फैक्टर जीरो होगा। तो यहां से x की वैल्यू क्या मिलेगी बेटा, वन बाई टू, और यहां से x की वैल्यू मिलेगी माइनस वन बाई टू। ठीक है, तो minus one by two and one by two कौन से ऑप्शंस में है? ऑप्शन बी में आप देखिए, क्वेश्चन नंबर वन का ऑप्शन बी ठीक हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर टू की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर टू में क्या है? So now we have question number two. इसमें क्या बोला हुआ है? If P and Q are two consecutive natural numbers then HCF of P comma Q, यानी P और Q कोई से भी दो consecutive natural numbers हैं। फॉर एग्जाम्पल, जैसे आपका मन करे कि थ्री कॉमा फोर, ये दो नेचुरल नंबर्स हो गए जो कि कॉन्सेक्यूटिव भी हैं, इनका HCF निकाल के देखना वन आएगा, तो यहां पर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ये जनरल फैक्ट है, आपको याद भी रखना चाहिए। कोई से भी दो कॉन्सेक्यूटिव नेचुरल नंबर्स लोगे तो उनका HCF क्या आएगा, वन आएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ चलते हैं बच्चों। क्वेश्चन थ्री में क्या बोला हुआ है? If the lines given by, दो लाइंस हैं एंड they are parallel, तो आपको बताना है k की वैल्यू क्या होगी। पैरेलल लाइंस के लिए कंडीशंस क्या बनती हैं बेटा? A one upon A two is equal to B one upon B two is not equal to C one upon C two. ठीक है, तो यहां पर फर्स्ट लाइन में से ए वन, सेकेंड लाइन में से ए टू, ठीक है, फिर यहां से बी वन और यहां से B two is not equal to, अब यहां से सी वन लोगे ना तो इसे आप एल एच एस में ला सकते हो जो कि माइनस टू आएगा, और यहां पर वन पहले से ही आपका कांस्टेंट यानी सी टू एल एच एस में दे रखा है। तो अब यहां से हमें k की वैल्यू बतानी है, इन दोनों को कंसीडर कर लो। Consider three upon two is equal to two k upon five, यहां से जैसे ही क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे तो k क्या बनेगा बच्चों, फाइव थ्री जा फिफ्टीन अपॉन फोर, यानी fifteen upon four. Option C को आप चेक कर सकते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्ड के लिए ऑप्शन सी सही हो गया। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फोर्थ में चलते हैं बच्चों। क्वेश्चन फोर्थ में क्या दे रखा है? Question fourth is based on trigonometry. Secant theta plus tan theta की वैल्यू x दे रखी है, तो आपको टेन थीटा निकालना है। कैसे करेंगे बच्चों, ध्यान से सुनना, काफी अच्छा क्वेश्चन है ये। Secant theta plus tan theta x दे रखा है ना, ठीक है, ये x के इक्वल है। इतनी जगह क्यों छोड़ी है मैंने? इसलिए ताकि यहां पर मैं मल्टीप्लाई और डिवाइड कर सकूं secant theta minus tan theta से।
ठीक है, एलएचएस में मल्टीप्लाई डिवाइड कर दिया, सेम क्वांटिटी से कर सकते हैं। न्यूमरेटर में क्या होगा, a plus b a minus b, यानी secant square theta minus tan square theta, और डिनोमिनेटर में क्या है बच्चों, secant theta minus tan theta. RHS में तो x अभी भी लिखा ही हुआ है, क्वेश्चन में दे ही रखा था। न्यूमरेटर में फॉर्मूला बन गया आइडेंटिटी, क्या होती है इसकी वैल्यू बेटा, वन। तो क्या होती है इसकी वैल्यू, वन। मतलब आप इसे अब ऐसे लिख सकते हो, one over secant theta minus tan theta is equal to x. जैसे ही क्रॉस मल्टीप्लाई करोगे you will get secant theta minus tan theta is equal to one upon x. इसे सेकंड इक्वेशन बोलो, और जो क्वेश्चन में दे रखा था ना इसे फर्स्ट इक्वेशन बोलो। ठीक है, आपको टेन थीटा निकालना है, ध्यान रखना। फर्स्ट इक्वेशन में से सेकंड इक्वेशन को माइनस कर दो, first equation minus second equation. जैसे ही ये काम करोगे सीकेंट थीटा वाला कैंसिल हो जाएगा, और ये टेन थीटा दिख रहा है, इसको माइनस किया है ना, तो minus of minus tan theta यानी प्लस का टेन थीटा बन जाएगा, मतलब एलएचएस में आ जाएगा टू टेन थीटा और आरएचएस में x minus one upon x, और इसमें जैसे एलसीएम लोगे x square minus one upon x, और ये सब अभी टू टेन थीटा के इक्वल है, तो टेन थीटा बन जाएगा x square minus one upon two x. समझे? ठीक है बच्चों, तो x square minus one upon two x ये रहा ऑप्शन सी, क्वेश्चन फोर्थ का सही हो जाएगा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर फिफ्थ की तरफ बढ़ते हैं बेटा। Question number fifth basically concepts के ऊपर है, डायरेक्टली ऑब्जर्वेशन करोगे तो आंसर मिल जाएगा। क्या बोला हुआ है, a pair of irrational numbers. Pair का मतलब दो नंबर्स, कैसे, तो इरेशनल, ठीक है, तो a pair of irrational numbers whose product is a rational number, यानी ऐसे दो इरेशनल नंबर बताओ जिनको मल्टीप्लाई करने पे रेशनल नंबर मिलेगा। ठीक है, तो इनको मल्टीप्लाई करोगे तो आपको अंडर रूट एटीन मिलेगा, मतलब ये तो गलत हो गया, ये रेशनल थोड़ी ना है। इनको मल्टीप्लाई करोगे तो अंडर रूट हंड्रेड मिलेगा, मतलब ये तो टेन आ गया, और टेन तो रेशनल है। तो क्या यहां पर ऑप्शन बी सही हो गया? वेल, सोच के देखो क्वेश्चन ने बोला क्या था, प्रोडक्ट करने के बाद रेशनल नंबर आएगा, वो तो ठीक है, लेकिन किसका प्रोडक्ट, इरेशनल नंबर्स का प्रोडक्ट। ये दोनों जरा ध्यान से देखना, अंडर रूट पच्चीस अंडर रूट फोर क्या है, इरेशनल नंबर्स तो नहीं है ना, ध्यान से देख लो, रेशनल नंबर्स हैं। अंडर रूट 25 यानी 5, अंडर रूट 4 यानी 2, ठीक है। यानी ऑप्शन बी सही नहीं हो पाएगा क्योंकि ये वाली कंडीशन यहां पर फॉलो नहीं हुई। प्रोडक्ट किसका लेना है तो इरेशनल नंबर्स का लेना है, ये कंडीशन फॉलो नहीं हुई। इसी तरीके से ऑप्शन सी वाले को भी आप एनालाइज कर सकते हो, ये बनेगा 15, 3 5 ज़ा 15 और अंडर रूट में 15। अब ये तो रेशनल नहीं है, ठीक है, यानी ये भी गया। ऑप्शन डी को देखिए, ये बन जाएगा अंडर रूट 36 यानी 6, यानी ये रेशनल नंबर है। और इस समय हमने दो नंबर्स को मल्टीप्लाई किया था और ये दोनों इरेशनल थे, बस ऑप्शन डी वाला ठीक हो जाएगा, ठीक है। यानी क्वेश्चन नंबर फिफ्थ का ऑप्शन डी सही है। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर 6 को लेते हैं। क्वेश्चन 6 में क्या है बच्चों? क्वेश्चन नंबर 6 में दो लाइंस दे रखी हैं और ये किस टाइप की लाइंस हैं आपको ये बताना है। पैरेलल लाइंस हैं, इंटरसेक्टिंग हैं, ओवरलैपिंग है या फिर नन ऑफ दीज। तो यहां पर अगर आप ध्यान से देखें, ए वन टू है, बी वन थ्री है, सी वन माइनस एट बनेगा। दूसरे वाली लाइन को देख लो, A two sixteen, B two twenty four and C two को देखोगे तो ये बनेगा माइनस का sixty four. A one upon A two, two upon sixteen यानी one upon eight, B one upon B two, तीन अपॉन चौबीस यानी वन अपॉन एट, ठीक है। फिर C one upon C two minus eight upon minus sixty four यानी वन अपॉन एट। ये तीनों तो इक्वल आ गए। तो जिस समय A one upon A two is equal to B one upon B two is equal to C one upon C two, ये वाली कंडीशन आती है तो उस समय पेयर ऑफ लाइंस कैसी होती हैं? ओवरलैपिंग होती हैं, कोइंसिडेंट लाइंस होती हैं, यानी यहां पर ऑप्शन सी आ जाएगा। ये जो लाइन है इसके ऊपर कोइंसिडेंट होगी, ओवरलैपिंग लाइंस बनेंगी, ठीक है। क्वेश्चन 6 का ऑप्शन सी सही हो जाएगा। आगे बढ़ते हैं क्वेश्चन नंबर सेवंथ की तरफ बच्चों। क्वेश्चन नंबर सेवंथ में क्या बोला हुआ है? If A B C D is a parallelogram, तो सबसे पहले तो एक पैरेललोग्राम बना लो बेटा। इस तरीके से आपका पैरेललोग्राम है, A B C D. P is a point on side B C, side B C के ऊपर एक पॉइंट P है, and D P when produced meets A B at L. तो यहां पर एक पॉइंट P है जो कि BC के ऊपर है, और जैसे ही हम DP को आगे प्रोड्यूस करेंगे तो AB को ये पॉइंट L पे जाके मिलेगा। यानी इस तरीके से आपके सामने सिचुएशन दे रखी है। Then select the correct option. तो कौन से वाला ऑप्शन यहां पर ठीक है हमको ये देखना है बेटा। तो अगर आप ध्यान से देखें तो यहां पर ट्राइंगल A D L, triangle A D L, this is similar to triangle B P L. ध्यान से देखिए, ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर हैं, एंगल एल कॉमन हो जाएगा और क्या होगा सोच के देखना, A D is parallel to B C, क्योंकि पैरेललोग्राम बोला हुआ था। अब इसके बाद कौन से वाला एंगल इक्वल होने वाला है इन दोनों ट्रायंगल में, आप मुझे कमेंट करके बताना। फिलहाल ये दोनों ट्रायंगल सिमिलर होंगे, तो सिमिलर ट्रायंगल की प्रॉपर्टी अगर हम यूज करें तो यहां पर आप लोग देख पाएंगे L P upon P D is equal to L B L B upon B A. ठीक है बेटा, अब जरा इसको उल्टा करो, रेसिप्रोकल ले लो, तो यहां पर पी डी को आप डी पी भी लिख सकते हो, ठीक है, और ये आपका एल पी है, एल पी को आप पी एल कर लो, इसे आप ए बी कर दो, रेसिप्रोकल भी कर रहा हूं, ठीक है ना, और साथ साथ मैं कुछ और मॉडिफिकेशंस भी कर रहा हूं। ये आपका एल बी नीचे आएगा जिसे मैं बी एल लिखूंगा। अब क्योंकि ये तो पैरेललोग्राम का केस था, तो इसमें अपोजिट साइड्स क्या होती हैं बेटा, इक्वल होती है ना, तो A B will be equal to D C, पक्का, यस और नो होगा तो जरूर। तो यहां पर ए बी की जगह जैसे ही आप डी सी रखेंगे, तो अब जरा आप अपने ऑप्शन बी को चेक करिए, DP upon PL is equal to DC upon BL, यानी ऑप्शन बी वाला ठीक हो गया क्वेश्चन नंबर सेवंथ के लिए। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर एट की तरफ चलते हैं। So now we have question number eight. इसमें आपको इसकी वैल्यू बतानी है। कैसे करेंगे बेटा, टेन थीटा को साइन अपॉन कॉस लिखिए, ठीक है, सीकेंट थीटा को वन अपॉन कॉस थीटा लिख लो, लिख सकते हैं ना, तो लिख दिया है मैंने, ठीक है। ऐसे ही अगले वाले ब्रैकेट में कोटेंजेंट थीटा को आप लिखो cos theta upon sine theta, और कॉसिकेंट थीटा को आप लिख लो वन अपॉन साइन थीटा। इसमें एलसीएम लेंगे तो आपको मिलेगा cos theta minus sine theta plus one upon cos theta, पहले वाले ब्रैकेट में, ठीक है बच्चों। दूसरे ब्रैकेट में क्या मिलेगा आपको, sine theta minus cos theta plus one और नीचे है साइन थीटा। ठीक है बच्चों, कोई प्रॉब्लम किसी को? डन। अब यहां पर मल्टीप्लीकेशन करना है, लेकिन मल्टीप्लीकेशन करने से पहले एक छोटा सा काम करते चलो।
Cos theta minus sine theta, इसे ऐसे रहने दो, प्लस वन है ना, ओके, और नीचे कॉस थीटा। अगर आप नोटिस करें तो मैंने cos theta minus sine theta को ब्रैकेट में रखा हुआ है, ठीक है ना। अगले ब्रैकेट में आइए, इस वाले में sine theta minus cos theta है ना, उसमें से माइनस कॉमन ले लो। साइन माइनस कॉस में से माइनस कॉमन लोगे तो आपको मिलेगा minus cos theta minus sine theta, और ये प्लस वन आगे लिखने की जगह यहां पर लिख दो, इसके आगे लिखने की जगह यहां पर लिख दिया मैंने लेफ्ट साइड में, और नीचे है साइन थीटा। अब ऐसा मैंने क्यों किया, ध्यान से देखना बेटा। अगर आप इसे देखें तो ये प्लस वन को आप आगे लिख सकते हैं। चलो मैं लिख देता हूं ताकि आपको विजुअलाइज करने में आसानी रहेगी, आप समझ पाएंगे बेटर वे में। ऐसे कोई दिक्कत नहीं है। ये प्लस वन यहां था, मैंने आगे करके लिख दिया लेफ्ट साइड में, जैसे इसमें किया, ठीक है। अब देखना, a plus b, a minus b, a किसको बोल रहा हूं, वन को, b किसको बोल रहा हूं, ब्रैकेट वाले को, cos theta minus sine theta वाले को, समझ गए। A plus b into a minus b क्या होता है, a square minus b square, ठीक है। तो ये काम हम न्यूमरेटर में करेंगे, तो ए स्क्वायर यानी वन का स्क्वायर तो वन ही रह जाएगा बच्चों, माइनस बी स्क्वायर यानी cos theta minus sine theta का होल स्क्वायर आप करेंगे। नीचे ये वाला कॉस थीटा जो कि पहले ब्रैकेट का है और दूसरे ब्रैकेट में से आपको साइन थीटा मिल जाएगा, डिनोमिनेटर वाले मल्टीप्लाई हो जाएंगे आराम से, कोई दिक्कत नहीं है। न्यूमरेटर में cos theta minus sine theta में a minus b whole square का फॉर्मूला लगाओ, और आगे नेगेटिव है, ध्यान रखना ब्रैकेट के आगे, समझ गए। तो आपको क्या मिलेगा, one minus a square plus b square minus two a b, और नीचे क्या है बच्चों, sine theta into cos theta, ठीक है। Cos square theta plus sine square theta one हो जाएगा, ठीक है। तो जरा मैं आपको टॉप में यहां लेकर आ रहा हूं, वन माइनस ब्रैकेट भी खोल दूं, one minus one plus two sine theta into cos theta upon sine theta into cos theta. Numerator में क्या हुआ समझे, इसकी जगह वन किया और ब्रैकेट खोल दिया है, तो माइनस वन और यहां प्लस का two sine theta cos theta हो जाएगा। न्यूमरेटर में ये प्लस वन और माइनस वन कैंसिल होगा, आपको सिर्फ ये मिलेगा न्यूमरेटर में, और नीचे पहले से ही साइन थीटा और कॉस थीटा बैठे हुए थे, अब ये सिंप्लीफाई होकर कैंसिल हो जाएगा। बेसिकली आपको सिर्फ टू मिलेगा। टू का मतलब है ऑप्शन डी को चेक करिए, क्वेश्चन नंबर एट्थ का ऑप्शन डी सही हो गया। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ेंगे, क्वेश्चन नंबर नाइन्थ की तरफ चलते हैं।
So now we have question number ninth. इसमें आपको टेन थीटा की वैल्यू दे रखी है, आपको इसकी वैल्यू बतानी है बेटा, ठीक है। सिंपल सा क्वेश्चन है, ध्यान से देखना। हम राइट एंगल ट्रायंगल बना रहे हैं। टेन थीटा है वन ओवर रूट सेवन, तो ये इस तरीके से आप लिख लो, ठीक है। पाइथागोरस थ्योरम की हेल्प से आपको हाइपोटेनियस मिल जाएगा। अगर हाइपोटेनियस को मैं एच मानूं तो h square will be equal to perpendicular square plus base square, तो ये बन जाएगा वन प्लस सेवन यानी एट, यानी हाइपोटेनियस की वैल्यू आएगी अंडर रूट एट, जिसे आप टू रूट टू भी लिख सकते हो, ठीक है। यानी इसकी वैल्यू आ जाएगी टू रूट टू। अब यहां से cosecant square theta minus secant square theta, तो इसके लिए सबसे पहले जरा हम कॉसिकेंट थीटा लिख लेते हैं। तो क्या बनेगा, हाइपोटेनियस अपॉन परपेंडिकुलर, यानी two root two upon one. Upon one को मैं नहीं लिख रहा हूं बेटा। सीकेंट थीटा तो two root two upon root seven, ठीक है। अब इनकी वैल्यूज को यहां पुट करेंगे विद स्क्वायरिंग, तो कॉसिकेंट स्क्वायर थीटा का मतलब हो जाएगा टू रूट टू का स्क्वायर माइनस इसका भी स्क्वायर करोगे, ठीक है, और डिनोमिनेटर में सेम क्वांटिटी आएगी, बस बीच में प्लस लगाना है। तो ये बनेगा टू रूट टू का square plus two root two upon root seven का स्क्वायर। टू रूट टू का होल स्क्वायर यानी एट बना, eight minus eight upon seven और नीचे eight plus eight upon seven. Eight common ले लो ऊपर से भी और नीचे से भी, उसको हवा में उड़ा दो, तो फाइनली आपको ऐसा मिलेगा बेटा, ठीक है। अब इसमें एलसीएम ले लो, तो ये बनेगा सेवन वन जस्ट सेवन माइनस वन यानी सिक्स अपॉन सेवन, और नीचे एट अपॉन सेवन आ जाएगा, सिक्स अपॉन एट यानी थ्री बाय फोर। तो three by four option D में आपको दिख रहा होगा। क्वेश्चन नंबर नाइन्थ का ऑप्शन डी सही हो गया, ठीक है। क्वेश्चन नंबर टेंथ की तरफ बढ़ते हैं बच्चों। क्वेश्चन नंबर टेंथ में क्या है, D and E are respectively the midpoint on the sides AB and AC of a triangle ABC. BC दे रखा है और बता रखा है कि DE is parallel to BC। तो डायग्राम बना लें, ये BC है जो कि 6 सेंटीमीटर है और D and E mid points हैं किसके, तो AB के लिए D है और AC के लिए E है, ठीक है बेटा। और ये पैरेलल भी हैं, DE is parallel to BC, ठीक है बच्चों। तो यहां पर आपको ना लेंथ ऑफ DE निकालना है, तो इसे सॉल्व करने के लिए या तो यहां पर आप सिमिलर ट्रायंगल की प्रॉपर्टी यूज कर सकते हैं या फिर मिड पॉइंट थ्योरम से भी कर सकते हो। अगर ये 6 सेंटीमीटर है तो इसका हाफ DE आएगा, यानी BC का हाफ DE बनेगा। तो DE बेसिकली हाफ ऑफ बी सी बनेगा, यानी हाफ ऑफ 6 सेंटीमीटर यानी 3 सेंटीमीटर। 3 सेंटीमीटर ऑप्शन बी में आपको दिख रहा होगा। क्वेश्चन टेंथ का ऑप्शन बी ठीक हो गया। मैंने यहां पर मिड पॉइंट थ्योरम का यूज किया है, आप यहां पर सिमिलर ट्राइंगल की प्रॉपर्टी से करके मुझे कमेंट करके बताना, या फिर हमारा Telegram Group ज्वाइन कर लो और वहां पर मुझे इसका सॉल्यूशन भेजना। ग्रुप का लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिल जाएगा। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर इलेवेंथ। क्वेश्चन इलेवेंथ में क्या है? The least number that is divisible by all the numbers from 1 to 10 both included. यानी ऐसा कौन सा पहला नंबर है, सबसे छोटा नंबर, जो कि सभी नंबरों से डिवाइड होगा, 1 से लेकर 10 तक के जितने भी नंबर है उन सबसे डिवाइड होने वाला सबसे छोटा नंबर। ठीक है, तो जरा चेक करते हैं बेटा। 2520, वैसे तो ये मेमोरी बेस्ड क्वेश्चन है, लेकिन आप वन बाय वन चेक भी कर सकते हो। देखो इसे अगर आप 3 से डिवाइड करेंगे तो ये 3 से डिवाइड नहीं होगा। ठीक है, ये भी 3 से डिवाइड नहीं होगा, यानी ये दोनों तो वैसे ही खत्म हो गए। ठीक है, इसे 7 से डिवाइड करके देखना बेटा, इसे 7 से डिवाइड करके देखोगे तो ये 7 से डिवाइड नहीं होगा। समझ गए, यानी वही वाला बच गया। उसे 1 से डिवाइड करो, 2 से करो, 3 से करो, 4 से करो, 5 से करो, 6 से करो, 7 से करो, 8 से करो, 9 से करो और 10 से करो, सबसे डिवाइड होने वाला है। और ये सबसे छोटा पहला नंबर आपको मिलेगा जो कि सभी नंबरों से डिवाइड होगा फ्रॉम 1 टू 10। समझ गए? ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेल्थ की तरफ बढ़ते हैं बेटा। क्वेश्चन ट्वेल्थ में क्या है? What is the HCF of two consecutive even numbers? 2, 4, इसका HCF निकाल के देखना, या फिर 4, 6। कॉन्सेक्यूटिव इवन नंबर्स बोला है ना, तो 4, 6 का निकाल के देखो, या फिर 6, 8 का निकाल के देखो, या फिर 8, 10 का निकाल के देखो। कोई से भी दो कॉन्सेक्यूटिव इवन नंबर्स का HCF लिखोगे आंसर 2 मिलेगा, यानी यहां पर ऑप्शन सी सही हो जाएगा। ये भी कंसेप्चुअल क्वेश्चन है, मेमोरी बेस्ड भी कह सकते हो, आपको पता होना चाहिए, या फिर यहां पर कैलकुलेट करके देख सकते हो। ठीक है बेटा, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टींथ में देखते हैं इसमें क्या बोला हुआ है हमें। क्वेश्चन नंबर थर्टींथ में बोला हुआ है the sum of the digit of a two digit number is 9। तो सबसे पहले हम ये देखते हैं ऐसे कौन से नंबर्स हैं जिनके डिजिट्स का सम 9 है। इसका तो नहीं है, इसका है, मतलब इसके सही होने के चांसेस हैं। ये तो गलत और ये भी गलत, इसमें भी डिजिट्स का सम 9 है। और क्या बोला हुआ है क्वेश्चन में? If 27 is added to it the digits of the numbers get reversed. तो आपको नंबर ही बताना है। तो यहां पर 72 में 27 ऐड करके देखो क्या मिलेगा।
जो भी नया नंबर मिलेगा उसमें जो डिजिट्स हैं वो रिवर्स हो जाने चाहिए, यानी सेवन टू का टू सेवन बन जाना चाहिए। कैसे बनेगा यार, चेक करके देख लो, नहीं बनेगा। इसमें जैसे ही 27 ऐड करेंगे तो जो नया नंबर मिलेगा वो थ्री सिक्स का सिक्स थ्री बन के मिलना चाहिए, डिजिट्स रिवर्स होने चाहिए। थ्री सिक्स है ना तो सिक्स थ्री बन जाना चाहिए। ऐड करके देख लो, सात छः तेरह का तीन, कैरी वन, तीन दो पाँच और एक छः, बिल्कुल ठीक है। यानी इस वाले नंबर में सत्ताईस को ऐड करोगे तो जो नया नंबर मिलेगा उसके डिजिट्स रिवर्स हो जाएंगे, यानी यहां पर ऑप्शन डी सही हो जाएगा। ठीक है बच्चों, क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में देखते हैं इसमें क्या है बच्चों। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में बोला हुआ है two positive integers expressed as p is equal to a b square and q दे रखा है a square into b, where a and b are prime numbers, तो आपको एलसीएम बताना है। तो यहां पर जैसे ही आप एलसीएम लिखेंगे ना p and q का, तो क्या करते हैं, जो कॉमन फैक्टर्स आपको दिख रहे हैं तो दोनों में सबसे पहला कॉमन फैक्टर a है, लिख लो। और इसकी सबसे बड़ी पावर क्या है, एक्सपोनेंट क्या है इस कॉमन फैक्टर का, तो टू है। फिर इसके बाद अगला फैक्टर क्या है, तो b है, मतलब ये भी कॉमन ही है। तो इसमें अब सबसे बड़ा पावर क्या है, एक्सपोनेंट क्या है, तो टू है। ठीक है, तो कॉमन फैक्टर्स की बात तो हो गई। अब क्या कोई ऐसा फैक्टर भी है इनके प्राइम फैक्टराइजेशन में, P और Q के प्राइम फैक्टराइजेशन में क्या कोई ऐसा फैक्टर भी है जो कि कॉमन ना हो? तो बिल्कुल नहीं, ऐसा तो कुछ है ही नहीं। तो बस यही आपका एलसीएम हो गया। मान लो अगर P दे रखा होता ऐसे एंड Q दे रखा होता ऐसे, ठीक है, A B square C और यहां पर है A square B D, तो इस समय एलसीएम क्या आता, ये आप मुझे कमेंट करके बताना। फिलहाल आपका आंसर आ चुका है, ऑप्शन डी ठीक हो जाएगा क्वेश्चन फोर्टीन्थ के लिए। ध्यान से देखो मेरी बात समझे या नहीं, और मैंने कुछ पूछा भी है इसका जवाब देना मुझे कमेंट करके, ठीक है बच्चों। क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ लेते हैं जरा। क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ में क्या है, if one zero of this polynomial is the reciprocal of the other zero, यानी अगर एक जीरो को हम अल्फा माने तो दूसरा जीरो आएगा वन अपॉन अल्फा। रेसिप्रोकल का मतलब तो यही हुआ। तो आपको k की वैल्यू बतानी है। तो यहां पर हम लोग क्या करेंगे, प्रोडक्ट ऑफ जीरो वाला कंसेप्ट यूज करेंगे। तो प्रोडक्ट ऑफ जीरो हमने निकाल लिया, कैसे निकलता है ये, तो यहां पर constant upon coefficient of x square हम ले लेते हैं। अब एलएचएस में प्रोडक्ट ऑफ जीरो है, आरएचएस में वैल्यू है, ठीक है ना। यहां जो आपका पॉलिनोमियल दे रखा था उसकी हेल्प से हमने constant upon coefficient of x square लिख दिया है। अब जरा इसको सिंप्लीफाई करते हैं, ये वन बनेगा एलएचएस वाला, अल्फा और वन अपॉन अल्फा को सिंप्लीफाई कर लो, तो यहां से आपको k की वैल्यू मिल जाएगी थ्री।
अब k की वैल्यू थ्री का मतलब ये हुआ ऑप्शन ए सही है। ध्यान से देखिए क्वेश्चन नंबर फिफ्टींथ का ऑप्शन ए सही हो गया। अब अगला क्वेश्चन लेते हैं, यानी क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन। इसमें क्या है, the next term of this AP. तो ये जो आपका Arithmetic Progression है इसका कॉमन डिफरेंस निकाल लो। तो वन माइनस थ्री यानी इसमें से सेकंड टर्म में से फर्स्ट टर्म को माइनस कर रहा हूं, तो यहां से माइनस टू यानी कॉमन डिफरेंस ये रहा। अभी जो टर्म आपको दिख रहा है वो है माइनस थ्री, ठीक है। तो इसका नेक्स्ट टर्म लिखने के लिए इसमें आपको कॉमन डिफरेंस को ऐड करना पड़ेगा, यानी माइनस थ्री में ऐड कर दो माइनस टू, यानी आपको मिलेगा माइनस फाइव, यानी ऑप्शन सी सही हो जाएगा क्वेश्चन नंबर सिक्सटीन के लिए। ध्यान से देखिए मेरी बात समझे या नहीं, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन लेते हैं बेटा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन्थ में क्या है, if the discriminant which is represented by capital D of this equation is one, तो किसी भी क्वाड्रेटिक इक्वेशन का डिस्क्रिमिनेंट निकालने का फॉर्मूला ये होता है, इसकी वैल्यू दे रखी है वन। यहां जो इक्वेशन है इसमें a का मतलब है सिक्स, b की जगह पे यहां ध्यान से देखो माइनस बी है बेटा, और c की जगह पे टू है। तो वैल्यू पुट करते हैं यहां पर, हमको b की वैल्यू निकालने के लिए बोला गया है। ये जो b है यहां पर इक्वेशन में आपको दिख रहा होगा x के आगे b लगा हुआ है, तो आप लिखेंगे माइनस बी का square minus four a into c. अब इसको सिंप्लीफाई करते हैं जरा, ये बनेगा b square minus twenty four into two यानी forty eight is equal to one. तो बी स्क्वायर आपको मिलेगा वन प्लस फोर्टी एट, यानी you will get b square is equal to forty nine. One plus forty eight का मतलब क्या हुआ बेटा, तो यहां से b की वैल्यू आएगी अंडर रूट फोर्टी नाइन, और इसी समय यहां पर प्लस माइनस आ जाता है, याद रखना ये, तो ये बनेगा प्लस माइनस सेवन। तो ऑप्शन सी वाले को आप चेक कर सकते हैं, question seventeenth option C is correct, ठीक है बेटा। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर एटीन्थ लेते हैं। क्वेश्चन एटीन्थ में क्या है, if 18 comma x comma y comma minus three are in Arithmetic Progression, तो आपको x प्लस वाई की वैल्यू बतानी है। अब यहां पर एक सिंपल सा हम स्टेटमेंट यूज कर सकते हैं, और वो स्टेटमेंट ये है। अब यहां पर एक सिंपल सा कंसेप्ट हम यूज करेंगे, first term plus last term is equal to sum of both middle terms, ठीक है। तो ये क्या बन जाएगा, 15 is equal to x plus y, यानी ऑप्शन बी को चेक करिए, क्वेश्चन नंबर 18 का ऑप्शन बी ठीक हो जाएगा। अब हम चलेंगे असर्शन एंड रीजन टाइप वाले क्वेश्चंस के तरफ, यानी question number 19 and question number 20।
So now we have assertion and reason type of questions. इसमें किस तरीके से आंसर करते हैं बच्चों? ऑप्शन ए में क्या बोला हुआ है? Assertion is true, reason is true, reason is a correct explanation of assertion. Option B में क्या है? Assertion is true, reason is true, reason is not a correct explanation of assertion. Option C में क्या है? Assertion is true and reason is false. Option D में क्या है? Assertion is false, reason is true. तो इन ऑप्शंस के अकॉर्डिंग यहां पर आपको आंसर करना होता है। हमारे क्वेश्चन नाइनटीन्थ में असर्शन वाले स्टेटमेंट में क्या लिखा हुआ है? Under root two times five minus root two is an irrational number. ये बिल्कुल ठीक है, ये इरेशनल नंबर है। रीजन में क्या बोला हुआ है? Product of two irrational numbers is always irrational. ये सही नहीं है। क्यों नहीं है सही? क्योंकि ऐसा मैं किसी क्वेश्चन में आज की क्लास में डिस्कस कर चुका हूं। एक क्वेश्चन था जहां पर pair of two irrational numbers बताने थे जिनका प्रोडक्ट रेशनल हो। याद आया कौन सा क्वेश्चन था? कमेंट करके बताओ मुझे, ठीक है। तो फिलहाल असर्शन सही है, रीजन फॉल्स है, यानी ऑप्शन सी यहां पर ठीक हो जाएगा क्वेश्चन नंबर नाइनटीन के लिए। ठीक है बच्चों, आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी लेते हैं। So now we have question number twenty. इसमें क्या बोला हुआ है बच्चों? The point zero comma minus eight lies on y axis. Y axis पे कोई भी पॉइंट होता है तो उसका एक्स कोऑर्डिनेट पक्का जीरो होता है। तो ये आपको दिख रहा होगा एक्स कोऑर्डिनेट जीरो है, यानी असर्शन वाला स्टेटमेंट सही है। रीजन वाले में क्या है? The x coordinate of any point on y axis is always zero. यही तो अभी मैंने एक्सप्लेन किया, मतलब ये भी सही है। और यही बात क्योंकि मैं असर्शन में कह रहा था, मतलब both assertion and reason are true and reason is the correct explanation of assertion. That means यहां पर ऑप्शन ए सही हो जाएगा। ठीक है बच्चों, इसी के साथ हमने practice question paper for half yearly examination of class tenth mathematics का सेक्शन एक कंप्लीट कर लिया है। अगर आप बचे हुए सेक्शंस के भी सॉल्यूशन चाहते हैं तो मुझे कमेंट करके जरूर बताना। ठीक है बच्चों, आई होप आप लोगों को पूरा लेक्चर अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो देर किस बात की, फटाफट इस वीडियो को लाइक करके अपने सभी क्लासमेट्स को भी शेयर कर दो और इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना ताकि हर इंपॉर्टेंट वीडियो की अपडेट आप लोगों को टाइम टू टाइम मिलती रहे। ठीक है बच्चों, चलिए मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में। Till then be good, take care, all the best, bye bye.